जय श्री बालाजी की स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल पर। आप देख रहे हैं Astrology gurukul. आज हम आपको बताएंगे कि पुखराज का बारह राशियों पर क्या प्रभाव पड़ता है और इन बारह राशियों के जातक है वो पुखराज धारण कर सकते हैं क्या। तो पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के लोगों के लिए यह रत्न बहुत फायदेमंद साबित होता है। गुरु है वो नवे और बारहवें भाव का स्वामी है, इसलिए आपके लिए भाग्य, पिता के साथ अच्छे संबंध, सम्मान और सफलता लेकर आएगा और इस रत्न के माध्यम से आप आध्यात्मिक के क्षेत्र में आपकी रुचि बढ़ेगी। वृषभ राशि के लिए पुखराज, जब गुरु की महादशा और अंतर्दशा चल रही हो, खास तौर पर जब गुरु पीड़ित हो और स्वयं की राशि कर्क राशि, धनु और मीन में बैठा हो, तब वृषभ राशि के जातक है वो पुखराज पहन सकते हैं। यह रत्न आपको करियर में सफलता और आय के नए स्रोत देगा, बचत में वृद्धि होगी और दीर्घायु मिलेगी। मिथुन राशि के लिए पुखराज, जब गुरु की महादशा और अंतर्दशा चल रही हो, खासतौर पर गुरु पीड़ित हो और स्वयं की राशि कर्क, धनु और मीन में बैठा हो, तब मिथुन राशि के जातक है वो पुखराज पहन सकते हैं। इस स्टोन को पहनने से मिथुन राशि के लोगों को गुरु की दशा के दौरान अच्छे जीवन साथी, व्यापार में सफलता, ऊंचे पद पर बैठे लोगों के साथ संपर्क, ज्ञान में वृद्धि होती है। कर्क राशि के लिए पुखराज, गुरु कुंडली के सबसे शक्तिशाली भाव नवे भाव का स्वामी है, इसलिए कर्क राशि के लोग गुरु के रत्न को पहन सकते हैं। नवे भाव मतलब भाग्य, सफलता, पिता और सम्मान और सामान सामाजिक संबंधों, नाम एवं शोहरत आदि का स्वामी होता है, इसलिए बृहस्पति के कमजोर, पीड़ित और अस्त होने पर आप पुखराज पहन सकते हैं। गुरु की अंतर्दशा और महादशा के दौरान पुखराज पहनने से सबसे ज़्यादा फायदा होता है। सिंह राशि के लिए पुखराज, बृहस्पति पांचवें और अष्टम भाव का स्वामी है, इसलिए सिंह राशि के जातक पुखराज पहन सकते हैं। पंचम भाव का स्वामी होने के कारण गुरु आपके लिए लाभकारी ग्रह है, इसलिए आप जीवन भर पुखराज पहन सकते हैं, मतलब पूरी लाइफ आप पुखराज पहन सकते हैं। पुखराज कन्या राशि के लिए, गुरु की महादशा और अंतर्दशा में अगर बृहस्पति अपनी ही राशि या धनु, मीन एवं कर्क में स्थित है तो कन्या राशि के जातक इस रत्न को पहन सकते हैं। पुखराज आपको शांति, सुख प्रदान करेगा, आपको अपने दोस्तों का सहयोग मिलता है। तुला राशि के लिए पुखराज, जब गुरु स्वराशि धनु और मीन में हो और कर्क राशि में उच्च स्थान में विराजमान हो, तब इस स्थिति में आप पुखराज पहन सकते हैं। गुरु की महादशा और अंतर्दशा में भी आप इस रत्न को पहन सकते हैं। इस स्टोन को पहनने से तुला राशि वाले साहसी बनते हैं और उनके अपने भाई बहनों के साथ रिश्ते हैं वो मजबूत बनते हैं।
वृश्चिक राशि के लिए पुखराज, आप जीवन भर पुखराज रत्न धारण कर सकते हैं। इस रत्न को पहनने से आप बुद्धिमान, शिक्षा में उन्नति और एकाग्र बनेंगे। इससे धन एवं समृद्धि भी आती है। गुरु की महादशा में पुखराज का प्रभाव सबसे ज़्यादा मिलता है। धनु राशि के लिए पुखराज, धनु राशि के जातकों के लिए पुखराज बहुत ही भाग्यशाली रत्न है। जब कुंडली में शनि, केतु, मंगल और सूर्य पीड़ित, कमजोर या अशुभ प्रभाव दे रहे हों, तब पुखराज धारण करने से सबसे ज़्यादा फायदा होता है। मकर राशि के लिए पुखराज, गुरु की दशा और महादशा में मकर राशि के जातक पुखराज पहन सकते हैं। खासतौर पर जब पुखराज स्वराशि और उच्च राशि में बैठा हो, यानी कि मीन, कर्क और धनु राशि। कुंभ राशि के लिए पुखराज, गुरु की महादशा और अंतर्दशा के दौरान खास तौर पर जब गुरु स्वराशि और उच्च राशि में स्थित हो, तब आप पुखराज पहन सकते हैं। गुरु की महादशा के दौरान व्यक्ति को पुखराज से सबसे ज़्यादा लाभ मिलने की संभावना होती है। मीन राशि के लिए पुखराज, मीन राशि के जातकों के लिए पुखराज बहुत लाभकारी और शुभ माना जाता है। गुरु लग्न और दसवें भाव का स्वामी है, जो कि योग कारक ग्रह है, इसलिए आप जीवन भर पुखराज पहन सकते हैं। अगर आपको हमारी ये जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल बटन को प्रेस कर दीजिए।